अगर हम लोग बात करते हैं पुराने लेक्चर की, तो वहाँ पे हमने ये चीज़ डिस्कस करी थी कि string efficiency पुअर होने के कारण insulator ब्लास्ट हो सकते थे, जिसको इंप्रूव करने के लिए इंजीनियर्स ने तीन मेथड दिए थे, जिसमें था large cross arm, guard ring and grading of insulator. Now अगर इन तीनों में से ध्यान से देखें तो सबसे अच्छा था गार्ड ring मेथड। इसके अंदर हमने क्या करा था, जो मेन कल्प्रेट था string efficiency पुअर करने के पीछे शंट कैपेसिटेंस, उसके करंट को इन्होंने न्यूट्रलाइज करा था with the help of metal ring, जिसको हमने नाम दिया था गार्ड ring. नाउ अगर मैं आपसे बताऊं कि ये जो गार्ड ring यहाँ पे जो हमने मेटल ring यूज करा है, ये इस तरीके का नहीं होता है, बल्कि अगर प्रैक्टिकली हम बात करते हैं तो ये होता है इस तरीके का, और इसका नाम होता है grading ring. तो आज हम लोग इसी ऊपर बात करेंगे। मेरा नाम प्रांजल है और चर्चा करेंगे grading ring के बारे में, थोड़ी बेनिफिट्स इसके जानेंगे क्या क्या होते हैं, साथ ही साथ इसके स्ट्रक्चर के ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान देंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं grading ring की, तो grading ring का होता है क्या एक्चुअल में, तो बेसिकली है कि मेटल का ring होता है जो कि insulator जो होते हैं उनको एनसर्किल करता है, ठीक है, which are close to conductor. बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक वर्ड इस डेफिनेशन का बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये बताई गई है कि ऐसा ring जो insulator को एनसर्किल करे, कौन से insulator को, जो कंडक्टर के नियरर है, ठीक। जैसे कि दिखने में कैसा होता है, तो बेसिकली इस तरीके कुछ मेटल ring होता है यहाँ पे, ठीक है, और इसको हम लोग इंसुलेट insulator को एनसर्किल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। पर्पस अगर बात कर लें पोजीशन की, तो ये हो गया grading ring. इसकी पोजीशन की अगर बात कर लें तो इसकी पोजीशन होती है insulator के जहाँ पे नेक्स्ट टू कंडक्टर, यानी कि जो कंडक्टर के सबसे पास वाला insulator होगा वहाँ पे हम इसे पोजीशन करते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे देख सकते हो, ये वाला केस ले लो चाहे ये वाला केस ले लो, दोनों ही केसेस में टिप पे हम लोग क्या करेंगे, कंडक्टर को अटैच करेंगे। तो जो टिप के पास वाले insulator हैं पहले या दूसरे नंबर के, उनके ऊपर हमारा मेन फोकस होता है कि उनके ऊपर हम इस grading ring को एनसर्किल करें grading ring की मदद से, ठीक है। तो यानी कि फॉर एग्जांपल अगर ये insulator की स्ट्रिंग है और यहाँ पे ये जो ग्रीन कलर का डॉट देख रहे हो ये कंडक्टर का दिखा रहा है क्रॉस सेक्शनल व्यू, तो ऐसे केस में जो हम लोग grading ring लगाएंगे वो इस तरीके से प्लेस करेंगे यहाँ पे, यानी कि एनसर्किल करेगा insulator को। देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, अभी आने वाले समय में आपको पता चलेगा। बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि grading ring ये जो दिख रहा होता है, जो बहुत सारे आपने पिक्चर्स देखे हों गूगल पे भी कभी सर्च करना, तो grading ring और कोरोना ring के बारे में लोग बड़ा कंफ्यूज रहते हैं। तो दोनों में सबसे बड़ा अंतर है, मैं यहाँ बता दे रहा हूँ। बाकी कोरोना ring जब मैं भी कोरोना की सीरीज, कोरोना के लेक्चर्स पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे बताऊंगा, बिल्कुल तैयार रखें, बस रिकॉर्डिंग होना बाकी है। तो कोरोना ring के बारे में हम वहाँ पे चर्चा करेंगे। तो बेसिकली एक अंतर जो मैं अभी बता सकता हूँ कि grading ring जो होते हैं ये insulator को एनसर्किल करते हैं। इसीलिए मैंने कहा यार हर चीज़ को बहुत ध्यान से समझना कि जो grading ring होते हैं ये क्या करेंगे, एनसर्किल करेंगे, यानी कि किसके ऊपर होंगे, देखो यहाँ पे देख सकते हो insulator के ऊपर कवर करेंगे। देखो ये insulator को एनसर्किल कर रहे हैं, insulator को एनसर्किल करा जा रहा है। तो अगर कोई ring insulator को एनसर्किल कर रहा है तो वो हो जाएगा आपका grading ring. वहीं पे अगर कोई ऐसा ring होगा जो कंडक्टर के अक्रॉस है, कंडक्टर को एनसर्किल कर रहा है, कोई insulator को कवर नहीं कर रहा है, वो हो जाता है तुम्हारा कोरोना ring. तो इसको हम लोग कोरोना ring को आगे कोरोना ring वाले लेक्चर में डिटेल में समझेंगे।
ना अगर हम लोग बात करते हैं बेनिफिट्स क्या है यार, आखिर grading ring हम लोग क्यों इस्तेमाल करें, तो पहला बेनिफिट क्या है कि ये रिड्यूस करता है वोल्टेज ग्रेडियंट को आखिरी वाले insulator में, जिससे कि हम लोग चीपर और स्मॉल साइज का insulator यूज कर सकते हैं। ना आप इसका जरा समझ लो, देखो हमने अभी पुराने लेक्चर में देखा था कि भाई जो नीचे वाला insulator था, जो जस्ट क्लोज टू कंडक्टर था, उसके अक्रॉस पोटेंशियल स्ट्रेस बहुत ज़्यादा, पोटेंशियल ग्रेडियंट वहाँ बहुत ज़्यादा था, इतना ज़्यादा कि वो ब्लास्ट हो सकता था, यानी कि पंचर हो सकता था। तो इसलिए हम लोग क्या कर रहे थे, वहाँ पे बड़ा insulator का इस्तेमाल कर रहे थे, महंगा और बड़ा साइज का, जिसका इस्तेमाल मैंने बताया था grading ऑफ insulator जब हमने करा था ना, वहाँ पे हम लोग बड़ा insulator का इस्तेमाल कर रहे थे, आई होप याद आ गया होगा। तो अब क्या करेंगे, अगर हम लोग इस इन मेटल ring का इस्तेमाल करते हैं, जिसे grading ring कहते हैं, grading ring का इस्तेमाल करने से जो नीचे वाला insulator था, जो जस्ट क्लोज टू कंडक्टर था, इस वाले इन वाले insulator को जो हम बड़ा बड़ा ले रहे थे, महंगा पैसा खर्च हो रहा था, ये सब बच जाएगा। क्यों? क्योंकि जब हम इस ring को लगाएंगे तो ये ring क्या करता है एक्चुअल में, ये ring पोटेंशियल जो होता है, पोटेंशियल ग्रेडियंट या पोटेंशियल स्ट्रेस कह लो, उन्हें रिड्यूस कर देता है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसे चेंज कर देता है, जिससे कि इन insulator के अक्रॉस पोटेंशियल ग्रेडियंट रिड्यूस हो जाता है। समझ में आ रहा है? तो पोटेंशियल स्ट्रेस को अल्टीमेटली रिड्यूस करता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। और इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि अगर हम string efficiency को इंप्रूव करने की बात करें तो बेसिकली ये क्या करता है, चार्जिंग करंट को न्यूट्रलाइज करता है, जो शंट कैपेसिटेंस के कारण चार्जिंग करंट आ रही थी। ओके, नाउ दूसरा बेनिफिट क्या है, string efficiency को इंप्रूव करता है by neutralising the shunt capacitance, ये तो हमने पढ़ा ही था, ठीक है, जिसकी वजह से हम लोग क्या कर पाते हैं, string efficiency अगर इंप्रूव होती है तो हम लोग क्या करते हैं, अच्छे से insulator का इस्तेमाल कर पाते हैं, यानी कि बेटर यूटिलाइजेशन insulator का कर पाते हैं। तीसरा, ये एजिंग और डिटोरेशन ऑफ insulator को रोकता है। क्यों? क्योंकि भाई अगर कोई insulator है उसके ऊपर लगातार अगर पोटेंशियल स्ट्रेस बना रहेगा तो वो जल्दी खराब होगा, उसके उसके ब्रेकडाउन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है, डिटोरेट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ना ऐसे में अगर हम लोग insulator के अक्रॉस इस तरीके का ring लगा देते हैं तो ये ring क्या करता है, ये इस insulator के अक्रॉस जो पोटेंशियल ग्रेडियंट है उसको रिड्यूस कर देता है, यानी कि पोटेंशियल ग्रेडियंट को रिड्यूस कर देता है, जिससे क्या होता है, वोल्टेज का जो स्ट्रेस है, इसे ऐसे समझ लो, जो वोल्टेज का जो स्ट्रेस है, वोल्टेज स्ट्रेस, वो क्या होता है, काफ़ी हद तक रिड्यूस होता है बाय यूजिंग grading ring. और अगर स्ट्रेस कम होगा तो इन insulator की लाइफ बढ़ जाती है, ब्रेकडाउन होने के चांसेस कम हो जाते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे ये क्या करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड को दूर रखता है insulator बॉडी से, जिससे कि फ्लैश ओवर बचाया जा सके। ना फ्लैश ओवर क्या होता है, फ्लैश ओवर हमने पीछे पुराने लेक्चर्स में insulator वाला लास्ट में लिंक डाल दूंगा, उसके ऊपर देख लेना, हमने बताया था कि बेसिकली क्या होता है, जो insulator होता है, अगर insulator की सरफेस के आसपास एयर होती है, ठीक है, यहाँ मैं रफली बता दे रहा हूँ, वहाँ पे बड़ा डिटेल में चर्चा की हमने। तो फ्लैश ओवर क्या होता है, ये आसपास की जो एयर है, जब insulator के आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी स्ट्रांग हो जाती है कि एयर जो है ये क्या हो, ये कंडक्टर बन जाए, यानी कि ब्रेकडाउन हो जाए, तो ऐसे में यहाँ पे जो कंडक्टर होता है और ये टॉवर का आर्म होता है, तो यहाँ से करंट जो होती निकलते, यानी कि एक तरीके का ब्रेकडाउन होने का, आयोनाइज होने के कारण एयर के इस तरीके का करंट फ्लो कर जाता है, और इसे हम कहते हैं कि फ्लैश ओवर होना, ठीक है। तो ये फ्लैश ओवर क्या होता है, जब भी फ्लैश ओवर होता है तो ऐसे केस में ये जो इंसुलेटर्स हैं इनकी परफॉर्मेंस भी वीक होती चली जाती है। क्यों? क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस अफेक्ट होगी, ये जो आर्क बनेगी या कह सकते हो ये जो डिस्चार्ज होगा, इसकी वजह से क्या होगा, ये insulator की जो बॉडी है, जो लाइफ है, वो कम होती चली जाती है। तो ये ऐसा क्यों होता है, ये एयर ब्रेकडाउन क्यों हुई? Because of high electric field intensity, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के कारण ये एयर जो है वो ब्रेकडाउन होती है ना। अगर हम लोग यहाँ पे कोरोना सॉरी grading ring लगा देते हैं, grading ring, तो ये grading ring क्या करता है, ये grading ring इस इलेक्ट्रिक फील्ड जो जो टेंशन बन रही थी कंडक्टर के अक्रॉस शार्प पॉइंट्स पे, उनको रिड्यूस करता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करके। तो ऐसे केस में हम जब ये मेटल ring ये इलेक्ट्रिक फील्ड को स्ट्रेस को कम कर देगा, तो ऐसे केस में क्या होगा, ये जो insulator इसके अंदर होंगे वो बचे रह जाएंगे, तो फ्लैश ओवर होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे। So that is the main reason. Now अगर एप्लीकेशन की बात कर लेते हैं कि भाई कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, तो grading ring जो होता है वो बहुत जगह यूज़ होता है, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लोग लाइटनिंग अरेस्टर में इसका इस्तेमाल करते हैं, करंट ट्रांसफार्मर पे करते हैं, पावर transmission में करते हैं और high voltage test equipment laboratories में इसका इस्तेमाल करा जाता है। तो बेसिकली जहाँ पर भी हम लोग हायर वोल्टेज जैसे सर्ज वोल्टेज हो गया या हाई वोल्टेज का इस्तेमाल करेंगे, वहाँ सब जगह हम लोग grading ring लगाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर हाई वोल्टेज है तो पोटेंशियल स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होगा insulator पे और ब्रेकडाउन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे, तो वहाँ पे string efficiency भी पुअर होगी क्योंकि हायर वोल्टेज के साथ डील कर रहे हो। तो ऐसे केस में क्या होता है, इन सारी जगहों पे हम लोग क्या करते हैं, grading ring का इस्तेमाल करते हैं। जनरली अगर आप कभी भी जाके सिस्टम में देखोगे, अगर आपने कभी सब स्टेशन विजिट करा होगा तो ये grading ring तुम्हें बड़ी ईजिली हर जगह दिख जाएगा। और ये आज की अगर करंट प्रैक्टिस की बात कर लूँ तो insulator, जब भी आप insulator की स्ट्रिंग खरीदने जाओगे तो insulator स्ट्रिंग के साथ एज एन एसेसरी ये grading ring आपको मिलता ही मिलता है, क्योंकि इसके बिना insulator की लाइफ काफ़ी कम हो जाती है और ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। So that is the main application of grading ring. Now अभी भी क्या होता है, एक और है सर्ज अरेस्टर लिख लेना, ये मैं बताना भूल गया था, सर्ज अरेस्टर, ठीक है। ये सारे एप्लीकेशन में हम लोग grading ring का इस्तेमाल करते हैं। नाउ एक चीज़ हम बहुत बार आती है जो मैंने पीछे बताया था, हम लोग बहुत बार कंफ्यूज होते हैं कि सर grading ring और corona ring में क्या अंतर होता है। ये मैंने पीछे भी एक डाउट उठाया था। जब भी आप किसी सब स्टेशन विजिट करने गए होगे, जनरली मैंने बहुत सारे JE देखे हैं जिनसे बात करी है मैंने, वो हर बार कोई भी ring अगर लगा होगा वो corona ring को grading ring कह देंगे और grading ring को corona ring कह देंगे। इसमें उनकी गलती भी नहीं, क्योंकि grading ring क्या होता है, ये कोरोना डिस्चार्ज को भी रिड्यूस करता है। जब भी हम grading ring का इस्तेमाल करते हैं तो ना केवल ये पोटेंशियल स्ट्रेस को रिड्यूस करता है insulator के लिए, यानी कि insulator की string efficiency बढ़ाता है, बल्कि ये क्या करता है, कोरोना डिस्चार्ज को भी लिमिट करता है। तो इसके दो बेनिफिट लिख सकता हूँ मैं grading ring के। ये तुम्हारे insulator की लाइफ तो बढ़ा ही रहा है, insulator की लाइफ को बढ़ा रहा है, साथ ही साथ string efficiency, string efficiency को भी इंप्रूव कर रहा है। लेकिन एक चीज़ और कर रहा है, ये कोरोना डिस्चार्ज को भी, कोरोना कोरोना डिस्चार्ज जो होता है इसको भी ये क्या कर रहा है, लिमिट कर रहा है। नाउ ये एक एडिशनल फीचर होता है, इसीलिए बहुत बार हम लोग एज एन इंजीनियर हम लोग बहुत बार इसका ध्यान नहीं देते। और grading ring को तुमने अगर बहुत सारे आर्टिकल भी गूगल पे डालोगे, पढ़ोगे या रिसर्च पेपर देखोगे तो जनरली बहुत बार grading ring slash corona ring लग के लिखा होता है, लेकिन इनके बीच में एक बहुत बड़ा अंतर है।
और कैसे आप पहचानोगे कि कोरोना ring है, grading ring है। साथ ही साथ कोरोना ring जो होता है उसके एडिशनल फीचर्स क्या होते हैं, इनको हम लोग चर्चा करेंगे जब कोरोना ring का लेक्चर पढ़ेंगे। तैयार रखा है, बहुत मस्त लेक्चर है, तो उसको हम लोग आने वाले लेक्चर में सीखेंगे। नाउ मैं आप लोगों को दो लेक्चर सजेस्ट करूंगा। अगर आप जानना चाहते हो कि insulator की नीड क्या हुई, सबसे इंपॉर्टेंट चीज पंचर क्या होता है insulator का, फ्लैश ओवर क्या होता है, ये बड़े कीमती वर्ड है क्योंकि उनको मैं डायरेक्ट वाइवा आता है, तो यहाँ पे इसके लिए आप लेफ्ट वाला लेक्चर देख सकते हो। और साथ अगर आप ये जानना चाहते हो कि किस तरीके से हम लोग का टैरिफ बिल कैसे आता है, जो घरों में हमारे बिजली का बिल जमा करते हो वो कैसे आता है और कितने सिस्टम है उन बिल को कलेक्ट करने के लिए, तो इसके लिए आप मेरा राइट वाला लेक्चर देख सकते हो। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।